गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हमें Cantilever Slab का एक क्वेश्चन देखना है। तो क्वेश्चन देखने से पहले एक छोटी सी हम थ्योरी देख लेते हैं उसके बारे में कि क्या होता है Cantilever Slab, क्या कुछ रिकमेंडेशंस हैं उसके। तो Cantilever Slab, Cantilever Slab को हम छज्जा भी बोलते हैं, ठीक है। तो वन वे Cantilever Slab और छज्जा is design as a cantilever beam of 1 metre width. इसको 1 मीटर विड्थ की कैंटिलीवर 1 मीटर विड्थ की तरह इसको डिजाइन करते हैं। The points to be considered in the design of one way cantilever slabs are following. कुछ इसके कंडीशंस हैं जो कि हमको देखने हैं। अ, पहला जो इसका कंडीशन है, the effective span of cantilever slab be taken as its length up to the face of the support plus half of the effective depth. मतलब कहने का ये है कि अगर ये Cantilever Slab है हमारा और ये दूरी एल नॉट है, ये दूरी डी है, तो जो इफेक्टिव स्पैन होगा L naught plus D by two होगा। क्लियर। तो सेकंड कंडीशन है कि the effective depth of fixed end is maximum and is assumed to be about span by 10 to span by 12 from deflection criteria. मतलब कि जो प्राइमरी डायमेंशन होगा हमारा इफेक्टिव डेप्थ का, उसको हम fix end moment, fix end पर हमारा मैक्सिमम होता है, तो उसको हम मान सकते हैं कि स्पैन बाई 10 से लेकर स्पैन बाई 12 के बीच में वो वैल्यू हो सकती है। पॉइंट नंबर थर्ड जो है, the dip required at free end is minimum and is kept one by two to one by three of the depth at fix end. And the fourth is most, most important, जैसा कि सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि इसमें ये कंपटीशन में भी पूछा जाता है कि जो Cantilever Slab होती है उसमें हम रिइंफोर्समेंट कहाँ देते हैं। तो the main reinforcement is provided at the top and it is to be curtailed at appropriate point. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें ये है कि जो मेन रिइंफोर्समेंट हम वो होत-, होता है वो टॉप पर देते हैं। तो ये कुछ हमारी कुछ I S, अ, कुछ रिकमेंडेशंस थी हमारी ये Cantilever Slab के बारे में। अब हम अपने न्यूमेरिकल पे आते हैं। क्वेश्चन है, design a cantilever slab for a overhang of 1.20 meter. The imposed load on slab consists of 1 kilonewton per meter square and the weight of floor finish load is 800 newton per meter square. Uh, 800 newton per meter square. Use M20 grade concrete and Fe415 steel. Uh, तो अब हम सबसे पहले सोल्यूशन में क्या लिखते हैं, अपना गिवन डेटा लेते हैं। एल बराबर 1.20 मीटर जो ओवरहैंग है, ठीक। इम्पोज लोड को हमने क्या किया है, इस किलो न्यूटन को हमने न्यूटन में चेंज कर लिया, तो 1000 newton per metre square plus 800 newton per metre square, तो ये टोटल हो गया 1800 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर जो हमारा टोटल लोड जो लग रहा है। एफ सी के की value 20 newton per metre square, F Y characteristic strength of steel 415 newton per metre square. अब अपने पहले स्टेप पे आते हैं, find out effective depth of slab.
तो जो हमारा I S code का प्रोविजन है वो लेंथ अपॉन डेप्थ पर और सेवन इंटू मॉडिफिकेशन फैक्टर है। तो इसको तो हम डिफ्लेक्शन चेक में हम लगाएँगे। हम अपने प्राइमरी डायमेंशंस के लिए हमने effective depth is assume to be span by ten से लेकर स्पैन बाई ट्वेल्व तक हम मान सकते हैं। तो जो हमारा इफेक्टिव डेप्थ हो गया तो 1.2 मीटर को जब हम चेंज करेंगे एम में तो 1200 hundred M M divide by ten तो ये आ गया 120 ट्वेंटी एम एम ठीक? फिर हम क्या करेंगे कि use 20 mm clear cover and dia of the bar is 8 mm बीस एम को क्लियर कवर मान लेंगे हम और डायमीटर ऑफ the बार क्या हो जाएगा? 8 एम एम हो जाएगा। तो जो हमारा कैपिटल डी क्या होता है? Effective depth plus clear cover plus dia of the bar. तो ये कितना हो जाएगा? 120 प्लस 20 एट बाई टू यानी 144 फोर एम एम कैपिटल डी हो गया। इसको हमने अडॉप्ट कर लिया 145 फाइव एम एम। न्यूमेरिकल में थोड़ा इजी हो इसलिए हमने 145 फाइव एम एम मान लिया, या 144 पे भी लगा सकते हैं, पर हमने अडॉप्ट कर लिया डी बराबर 145 फाइव एम एम। डी बराबर 145 फाइव एम एम हो गया और स्मॉल डी बराबर हमारा क्या हो गया? 120 एम एम। ये दो चीज़ें हमारी प्राइमरी डायमेंशन से निकल कर आए। अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है? इफेक्टिव स्पैन। इफेक्टिव स्पैन क्या होता है? Clear span plus effective depth by two. Clear span कितना है? वन, जो क्लियर स्पैन क्या जो ओवर हैंग दिया हुआ है वन पॉइंट टू मीटर का, तो one point two plus effective depth point one two zero divide by two. इसको सॉल्व आउट करने पर इफेक्टिव स्पैन की वैल्यू आएगी one point two six metre. अब अगला स्टेप है calculation of factored load and factored bending moment. तो फैक्टर्ड लोड निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? Self weight of slab, B into D into density of concrete. B की वैल्यू वन मीटर, डी की वैल्यू एक सौ पैंतालीस मीटर, इसको हमने मीटर में एम एम था, एक सौ पैंतालीस एम एम है, उसे हमने मीटर में चेंज कर लिया। इंटू डेंसिटी ऑफ कॉन्क्रीट को हमने kilo newton per metre cube से न्यूटन पर मीटर क्यूब में लिख लिया। ये 25 kilo newton per metre cube होता है, तो जब इसको न्यूटन में चेंज किया हमने तो पच्चीस हज़ार न्यूटन पर मीटर क्यूब हो गया। तो ये वैल्यू आ गई three six two five newton per metre. Impose load, impose load जो अभी हमने पहले निकाला था, कितना निकाला था अभी हमने इम्पोज लोड निकाला था 1800 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। वो पर मीटर स्क्वायर में, पर मीटर स्क्वायर में था, अब इसको पर मीटर पे हमने चेंज कर दिया, उसको वन मीटर से गुणा कर दिया तो 1800 न्यूटन पर मीटर आ गया। फिर इन दोनों को जोड़ा हमने तो ये आ गया 5425 न्यूटन पर मीटर। अब इसको हमने फिर से किलो न्यूटन में चेंज कर लिया, 1000 से डिवाइड कर दिया, तो ये क्या आ गया 5.425 किलो न्यूटन पर मीटर। ये हमारा लोड आ गया किलो न्यूटन पर मीटर। अब इसको हमने फैक्टर्ड कर लिया, 1.5 से गुणा कर दिया, 1.5 से गुणा कर दिया तो 8.137 किलो न्यूटन पर मीटर हमारा फैक्टर्ड लोड आ गया। अब फैक्टर्ड लोड आ गया तो factored bending moment W U L square by two.
तो factor bending moment formula W U L square by two, W की वैल्यू जो यू डी एल हमारा लोड आया है eight point one three seven into L effective span, जो हमारा एल इफेक्टिव आया वो कितना है one point two six, one point two six का स्क्वायर डिवाइड बाई टू। ऐसा करने से बेंडिंग मोमेंट हमारा गया six point four five kilo newton metre. अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ, step number four, effective depth required. तो आप सभी लोग को पता है कि एफ ई फोर वन फाइव के लिए जो बेंडिंग मोमेंट का फॉर्मूला होता है एम यू बराबर point one three eight F C K B D square. यहाँ से हम डी रिक्वायर्ड निकालेंगे, डी रिक्वायर्ड में अंडर रूट का ये फॉर्मूला आ जाएगा। मोमेंट की वैल्यू रखें, पर हमने मोमेंट को यहाँ न्यूटन एम में चेंज कर लिया, point one three eight F C की वैल्यू ट्वेंटी, बी की वैल्यू वन थाउजेंड। तो डी रिक्वायर्ड आया forty eight point three four M M और हमने अडॉप्ट किया है वन ट्वेंटी एम एम, यानी हमारा यहाँ पे डी ओके है। एरिया ऑफ स्टील रिक्वायर्ड, वही फार्मूला एम यू बराबर point eight seven F I A S T bracket में D minus F I A S T divide by F C K into B. ये सारी वैल्यूज़ हमने रख ली एज वेल नोन। इसको सॉल्व किया तो हमारी ए एस टी की वैल्यू हो गई one five two point nine one M M square area of steel. अब आपको पता है कि एरिया ऑफ स्टील ये हो गया, हम मिनिमम से चेक करते हैं कि मिनिमम हमको कितना देना चाहिए। तो आपको मिनिमम पता है कि एफ ई चार सौ पंद्रह के लिए, एफ ई चार सौ पंद्रह के लिए हम लोग देते हैं point one two percent of the cross section area, one two point one two divide by hundred into cross section area B into capital D. B की वैल्यू वन मीटर और कैपिटल डी की value point one five metre. इसको हमने एम एम में चेंज कर लिया, बी की value one thousand M M और ये one forty five M M, तो one seventy four M M square, यानी कि हमारा ए एस टी आ रहा है एक सौ बावन, one fifty two point nine one M square और रिक्वायर्ड हमको कितना है minimum one seventy four M M square. तो जब भी ऐसी कंडीशन आएगी कि हमारी ए एस टी मिनिमम की वैल्यू ज़्यादा आएगी जो हमारा एक्चुअल कैलकुलेटेड ए एस टी है, तो मिनिमम से कम तो हमको देना नहीं है किसी भी केस में। तो हम फाइनली क्या प्रोवाइड करेंगे A S T one seventy four M M square. क्यों? क्योंकि ये value A S T minimum से यहाँ पे कम है और ए एस टी मिनिमम की वैल्यू है one seventy four M M, तो दोनों में से कौन सा अडॉप्ट करेंगे? मिनिमम हमको तो हर हालत में इतना देना ही है, तो हम प्रोवाइड करेंगे one seventy four M M square. तो यानी हमने A S T one seventy four M M square हमने अडॉप्ट कर ली। चलिए अब using eight M M dia bar हमने यूज़ किया तो उस एट एम एम डाया बार का एरिया कितना आ गया fifty point three, fifty point three M M square, pi by four into eight square. Spacing हम कैसे निकालते हैं? जो डाया बार रहता है उसका एरिया निकालते हैं pi by four into eight square divide by area of steel. Area of steel one seventy four इसलिए लिया है क्योंकि हमने मिनिमम ए एस टी तो हमको मान के चलना ही चलना है। क्यों? क्योंकि हमारा एक्चुअल ए एस टी से कम आया, इसलिए हम मिनिमम ए एस टी मान के चलेंगे यहाँ पे। इंटू वन थाउजेंड ये आ गया two eighty nine M M.
हमने अडॉप्ट कितना किया, two eighty M M adopt किया। चेक क्या स्पेसिंग का कहता है कि maximum spacing is limited to, maximum इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है, तो थ्री डी और three hundred M M. Three D निकाला तो हमने डी की वैल्यू वन ट्वेंटी, तो three sixty, three hundred M और टू एट्टी एम एम, तो इन दोनों में मिनिमम क्या है टू एट्टी। तो provide eight M M dia bar at the rate of twenty M M centre to centre as main steel. और आपको पता है कि डिस्ट्रीब्यूशन स्टील क्या होता है, वो मिनिमम स्टील के बराबर होता है। डिस्ट्रीब्यूशन स्टील यहाँ मिनिमम स्टील के बराबर होता है। तो आपको पता है कि यहाँ पे एक्चुअल स्टील कम आया और डिस्ट्रीब्यूशन, अ, ए एस टी मिनिमम ज़्यादा आया। और जो ए एस टी मिनिमम होता है, और जो ए एस टी मिनिमम होता है वही हमारा क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन स्टील भी होता है, वही हमारा डिस्ट्रीब्यूशन स्टील भी होता है। तो वही हम फिर इसने हमने तो बार बार कैलकुलेट करने से अच्छा मैंने हमने लिख दिया also provide eight M M dia bar at the rate of two and two eighty M centre to centre in other direction as distribution steel. क्यों? क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन स्टील और ए एस टी मिनिमम दोनों सेम होता है, तो ए एस टी मिनिमम यहाँ पे सेम वही, अ, वन सेवेंटी फोर आएगा। फिर हम स्पेसिंग निकालेंगे तो फिर यही स्पेसिंग निकलेगी, इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया also provide eight M M dia bar at the rate of two eighty M centre to centre in other direction as distribution steel. क्यों? क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन स्टील और, अ, मेन स्टील में जो एंगल बनता है वो नाइन्टी डिग्री का बनता है। अब आते हैं अपने अगले स्टेप, स्टेप नंबर सिक्स पे, चेक फॉर शियर। अ, तो हम पहले सबसे पहले फैक्टर शियर फोर्स निकालेंगे, डब्ल्यू you into L होगा इसमें, ठीक। फैक्टर शियर फोर्स जो हमारा कैंटिलीवर बीम के लिए होगा W U into L. W U value हम eight point one three seven निकालो और एल जो है वन पॉइंट टू जीरो है, तो हमारा फैक्टर शियर फोर्स आ गया nine point seven six kilo newton. उसके बाद हम निकालेंगे नॉमिनल शियर स्ट्रेस। आपको पता है कि इसमें हम टाउ सी बराबर टाउ we check करते हैं, तो टाउ सी भी हम निकालेंगे, पहले टाउ we निकाल लेते हैं। टाउ we क्या होता है, नॉमिनल शियर स्ट्रेस। उसका फॉर्मूला होता है V U divide by B into D. V U को हमने nine point seven six into one thousand newton में चेंज के लिए डिवाइड बाई वन थाउजेंड, बी की वैल्यू, डी की वैल्यू वन ट्वेंटी, तो ये वैल्यू आ गई point zero eight newton पर एम एम स्क्वायर। अब टाउ सी, टाउ सी क्या होता है हमारा, design shear strength of concrete and it's depend upon the percentage of steel, जो कि आपको I S code में पेज नंबर सेवेंटी थ्री पे दिया हुआ है। मैं आपको I S code यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। I S code में ये जो टाउ सी की वैल्यू आपको साफ साफ दिख रही होगी, ठीक है। अब इस टाउ सी को निकालने के लिए हमको परसेंटेज ऑफ स्टील निकालना होगा, A S T divide by B into D, A S T divide by B into D. तो अब देखिए यहाँ पे ए एस टी की वैल्यू फिर से चेंज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आप देखिए एक्चुअल ए एस टी था वो हमारा वन सेवेंटी फोर था और स्पेसिंग टू एटी नाइन थी, लेकिन स्पेसिंग को हमने क्या किया, कुछ कम कर लिया, टू एट्टी कर लिया, तो इससे ए एस टी की वैल्यू थोड़ी चेंज हो जाएगी। तो ए एस टी प्रोवाइडेड हमारा क्या हो जाएगा, ए एस टी प्रोवाइडेड क्या हो जाएगा, pi by four into eight square divide by two eighty spacing into one thousand. तो इसको सॉल्व कर आउट करने पे कि हमारा ए एस टी प्रोवाइडेड कितना आ गया, one eighty M M square. अब हम परसेंटेज ऑफ स्टील निकालेंगे, A S T into hundred divide by B into D, B की वैल्यू वन थाउजेंड, डी की वैल्यू वन ट्वेंटी। तो ये by default value point one five percent आ गई, पॉइंट वन फाइव परसेंट। और आपको पता है कि जब हम कोड देखेंगे, हम जब कोड देखेंगे पॉइंट वन फाइव परसेंट की वैल्यू डायरेक्ट दी हुई है, तो हमें कुछ निकालना ही नहीं है इसमें। पॉइंट वन फाइव परसेंट की एम ट्वेंटी पे value two point eight newton per M M square है, यानी टाउसी की value according to this percentage of steel code में डायरेक्ट दी हुई है, तो टाउसी की वैल्यू क्या होगी, point two eight newton per M M square. अब जब हम चेक करेंगे तो टाउसी की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी टाउ we से, हेंस सेफ इन सेवर, जो हमारा स्लैब है वो सीयर में सेफ है। अब आते हैं अपने लास्ट स्टेप की तरफ, check for deflection. Check for deflection तो percentage of steel point one five percent, F S की वैल्यू जो ये मैंने आपको बताया था कि आपके कोड के पेज नंबर थर्टी एट पे, आपके कोड के पेज नंबर थर्टी एट पे ये वैल्यू दी हुई है, ये मैं, अ, आपको दो तीन बार दिखा चुका हूँ इसको, इस डायग्राम को, इस फॉर्मूले को हर एक क्वेश्चंस में, तो आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए, पेज नंबर थर्टी एट पे दिया हुआ है, ठीक है। फॉर्मूला सेम वही, एफ एस बराबर point five eight F Y into A S T required divide by S T provided. तो एस टी रिक्वायर्ड हमारा कितना आया था, minimum S T one seventy four M M square, provided हमने क्या किया one eighty M M square, तो ये फॉर्मूला निकल के आ रहा है two thirty two newton per M M square. अब percentage of steel point one five percent पे और two point three two newton per M M square जो एफ एस की वैल्यू आ रही है, उससे हम जब फिगर नंबर फोर में देखेंगे I S four five के पेज नंबर थर्टी एट पे, तो जो मॉडिफिकेशन फैक्टर की वैल्यू आएगी वो टू के अप्रॉक्स आएगी। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं हमारी वैल्यू क्या है, two thirty two newton per M square, यानी वो टू फोर्टी में लाई करेगा। सबसे नियरेस्ट क्या है इन चारों कर्व में, इन पाँचों कर्व में टू थर्टी टू कहाँ आएगा, मेन टू फोर्टी में आएगा, टू फोर्टी। और जो परसेंटेज ऑफ स्टील है point one five, point one five, ठीक है, पॉइंट वन फाइव। तो ऊपर हम इसको ले जाएँगे, ऊपर की तरफ ले जाएँगे तो कहाँ कहीं यहाँ ये कहीं यहाँ कट करेगा, तो अप्रॉक्स टू की वैल्यू आएगी। तो यानी जो के की वैल्यू है, मॉडिफिकेशन फैक्टर की वैल्यू वो दो आएगी। तो अब हम अपने कोड पे जाएँ तो कोड हमारा कहता है कि एल बाई डी का जो रेशियो होता है कैंटिलीवर के लिए वो सेवन इंटू ये टू क्या है, मॉडिफिकेशन फैक्टर। आपको मैं कोड दिखा देता हूँ। कैंटिलीवर के लिए एल अपॉन डी की जो वैल्यू होती है वो सेवन होती है, ठीक है, और इसमें फिर हम मॉडिफिकेशन फैक्टर का गुणा कर देते हैं, तो L by D maximum seven value two into modification factor, तो ये वैल्यू आ गई फोर्टीन। और एल बाई डी प्रोवाइडेड हमने क्या किया, एल की वैल्यू क्या थी बारह सौ पचास डिवाइड बाई डी एक सौ बीस, तो हमने सॉल्व किया टेन पॉइंट फोर वन, यानी L by D is maximum is greater divide by L by D provided. तो जो हमारा स्लैब है वो डिफ्लेक्शन में भी सेफ है। हमने प्राइमरी डायमेंशन डी क्या माना था बारह सौ पचास, हमने प्राइमरी डायमेंशन डी क्या माना था एक सौ बीस। अब हमने यहाँ एल बाई डी मैक्सिमम ये कोड की वैल्यू कोडल प्रोविजन से चेक कर लिया, ये वैल्यू फोर्टीन आ रही है, ये वैल्यू टेन पॉइंट फोर वन आ रही है। तो यानी हमारा जो क्वेश्चन, जो हमारा स्लैब है वो डिफ्लेक्शन में भी हमारा क्या है वो फेल नहीं करेगा।
तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा पूरा। हाँ, बाकी कोई दिक्कत होगी क्योंकि ये जो डिफ्लेक्शन का क्राइटेरिया मैंने सारी स्लैब्स में लगभग सेम कराया हुआ और सारा प्रोसीजर सेम है। तो आप पुराने वीडियोस को भी देख सकते हैं, इस वीडियो को भी देख सकते हैं, आपको सारे कुछ क्लियर होंगे। अगर आपको कुछ डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में डाल देंगे, मैं आपको उसका आंसर दे दूंगा। Thank you.